Assalamu alaikum welcome to student tube आज के इस लेक्टर में चेप्टर फ्री आइकम पार्ट वन बिजिसमेद बुख शाहिद जमाल की चेप्टर है इंट्रस्ट एन अन्विटीज कुछ्टन है 3.79 how much money should be deposited in a bank to create fund of rupees 50,000 at the end of 25 years if the rate of interest is 5% compounded annually तो कुछ्टन में देखें तो यहाँ पर लिखा है how much money should be deposited यानि कितने पैसे जमा करवा जाएं कि हमें 50,000 मुलें 25 साल बार ठीक है तो अब यहाँ पर हमें कितने पैसे जमा करवाने चाहिए तो that means कि हमें r find करना है तो formula same ही लगेगा पिछले कुछ्टन की तरह but a की value दी भी है r को हमने find करना है ठीक है so 1 plus r n minus 1 upon r ठीक है so a क्या है 50,000 is equal to r इसी तहां से अब यहाँ पर 1 plus r अब यहाँ पर देखें annually है that means कि यहाँ पर m जो है वो है 1 ठीक है तो इसे divide करें या पर multiply करें तो परक ने पड़ेगा तो यहाँ पर यह हो जाएगा 0.05 n हो जाएगा 25 ही minus 1 upon r 0.05 ठीक है 50,000 इसी तहां से उतरा r इसी तहां से रहा तो रों को plus करके exponent डेंगे तो हमारे पास आएगा 3.3863 55-1 upon 0.05 ठीक है r से तहां से रहा यहाँ पर दोनों को minus करके divide करेंगे तो हमारे पास आएगा 47.7271 तो 50,000 है यहाँ पर इसके साथ यह divide होगा तो यहाँ पर हो जाएगा 50,000 divided by 47.7271 तो क्या answer आया 1047.62 answer चीक है अब है 3.80 amend deposit 5,600 in a bank at the end of each quarter for 4 years if the rate of interest is 6% compounded quarterly find the present value of NVT तो present value find करने है तो present value find करने के लिए हम से हमें फेले future value find करने है that means यह वही a is equal to वाला formal लगेगा a is equal to अब यहाँ पर r 1 plus r power n minus 1 upon r so r is equal to i upon m यानिके 0.06 divided by 4 तो क्या है 0.015 और n is equal to m multiplied by t so 4 multiplied by 4 16 ठीक है so r की जगा आगया 5,600 1 plus 0.015 n की जगा पर आगया 16 minus 1 upon में 0.015 यहाँ पर 5,600 इसी तरहां से तो उनको plus करके exponent निकालेंगे तो आया 1.268986 minus 1 upon 0.015 5,600 इसी तरहां से आया दोनों को minus करके यहाँ पर divide करेंगे तो हमाई पास आ जाएगा 17.932370 तो नों को multiply करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 100421.44 तो यहाँ पर हमाई पास a आ गया यानिके future value आ गई अब हमें present value फाइंड करने है तो पीवी इस इक्वल टू एफवी एफ 1 divided by 1 plus r power n so pv is equal to future value में आ गया 100421.44 1 upon 1 plus r की जगा 0.015 and की जगा 16 ठीक है so 100421.44 ठीक है और यहाँ पर इन दोनों को plus करके 1 से डिवाइट करेंगे और 16 पर exponent निकालेंगे तो आ जाएगा 0.78803 दोनों को multiply करेंगे तो answer आएगा 79135.18 answer तो यह था आज क्या question I hope कि आपको अच्छे समझ आया होगा मज़ीद इससाइज इसन कुस्चिन के लिए जंगो करें सब्सक् साथ यह अपने क्लास में 10 फ्रेंट से शेयर भी जरू करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफेज